हाय हेलो नमस्ते सभी को स्वागत है आपका YouTube channel SK trade. This is Pradeep and आज के वीडियो में हम मार्केट एनालिसिस कर रहे हैं Nifty fifty and bank Nifty chart, वो भी तीन time frame, weekly time frame, one day time frame and fifteen minute time frame. And before हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हिट द बेल आइकन, आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और लाइक एंड शेयर कीजिए। And let's start video. And आप देख सकते हैं मैंने Nifty fifty weekly chart open किया है। अभी वीकली चार्ट में मार्केट तो एक रिजेक्शन फेस किया नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड से। एंड वीकली में देख सकते हैं वीकली में एक स्ट्रॉन्ग अपर ट्रेंड मूवमेंट है एंड मार्केट कंटिन्यूसली तीन वीक से अपर लेवल पे ही मूवमेंट कर रहे हैं। एंड एग्जैक्टली मार्केट एक सपोर्ट लिया था एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे, एग्जैक्टली इधर एक सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया था। एंड बाद में मार्केट अभी नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड आसपास में आके मार्केट उधर से रिजेक्शन फेस किए। एंड मार्केट में अभी भी मार्केट बुलिश है, मगर मार्केट थोड़ा बहुत एक एक सपोर्ट करने का कोशिश कर रहे हैं ऊपर लेवल पे, क्योंकि मार्केट कंटिन्यूसली मार्केट मूवमेंट किया, मूवमेंट करने के बाद थोड़ा बहुत तो स्ट्रगल करेगा ना। एंड इसके वजह से मार्केट में थोड़ा वीक हमको देखने को मिलता है। मगर फिलहाल मार्केट में नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड जैसे ही ब्रेक करेगा एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड तक भी देखने को मिलता है। अदरवाइज नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर कब तक मार्केट है तब तक मार्केट एक बुलिश ट्रेंड है। एंड थोड़ा बहुत मार्केट कंटिन्यूसली मूवमेंट करने की वजह से अपर लेवल पे एंड थोड़ा बहुत एक स्ट्रगल करके market and market upper level पे मूवमेंट करेगा। एंड नेक्स्ट उसके बाद में हमको मिलता है ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड का एक रेजिस्टेंस लेवल मिलता है, उधर तक भी हम मार्केट में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मगर तब भी होगा नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के ऊपर मार्केट सस्टेन करेगा एंड नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का लेवल टूटेगा, तब भी ये पॉसिबिलिटी है। अदरवाइज मार्केट में वेट कीजिए एक ब्रेकआउट के लिए। वीकली में आप पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आप वेट करना पड़ेगा। आप नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास में आपको मार्केट मिला तो बाइंग पोजीशन बना दीजिए एंड आपका स्टॉप लॉस रहेगा वो एग्जैक्टली स्टॉप लॉस होता है एक हंड्रेड पॉइंट का आप रख के जा सकते हैं नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड या नाइनटीन थाउजेंड वन फिफ्टी का, क्योंकि एक बड़ा स्टॉप लॉस रहेगा। वीकली में कौन पोजीशन बनाता है ना वो लोगों के लिए ईजीली हेल्प करेगा एंड वो लोग रिस्क लेने के लिए तैयार रहते हैं। एंड इधर कौन सा भी रिस्क नहीं है, इसमें एक प्राइस एक्शन है। ओके, इसमें प्राइस एक्शन एग्जैक्टली देखिए इधर ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट फिर से मार्केट रिवर्स लिए, रिवर्स लेने के बाद एक रेजिस्टेंस था, ओके, ये रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद उसके ऊपर दो कैंडल सस्टेन हुआ है वीकली में। ओके, वीकली में दो कैंडल सस्टेन हुआ है एंड बाद में हमको रेजिस्टेंस मिला नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का, उधर से रिजेक्शन लिए। थोड़ा बहुत इधर एक मेरे को इनसाइड कैंडल बनता हुआ दिखा सकते एंड इनसाइड कैंडल बना के बाद में एक मूवमेंट दे सकते। ओके, जैसे इधर मार्केट किया था, ये देखिए ये इनसाइड कैंडल जैसे बनाया ना वैसे ही एक इनसाइड कैंडल में हमको एक देखने के लिए मिलता है नेक्स्ट वीक में। ओके, इफ सपोज ये इनसाइड कैंडल बना के मार्केट इधर एक थोड़ा बहुत सपोर्ट इसके ऊपर लिया तो ये आता है नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का and exactly market upper level पर मूवमेंट करेगा क्योंकि एक डिमांड जोन है नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का एक डिमांड जोन है एंड इधर से मार्केट रिवर्स करेगा। ओके इफ सपोज इसको ब्रेक करके नीचे आए तो फिर एटीन थाउजेंड एटी एट हंड्रेड भी पॉसिबिलिटी है। डेली टाइम फ्रेम में जाएंगे एंड अभी इसमें डेली टाइम फ्रेम में देख सकते हैं, डेली टाइम फ्रेम में भी एग्जैक्टली एक, एक सपोर्ट था। ओके एंड ये सपोर्ट था नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का। ओके नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड जैसे ही मार्केट रेस्पेक्ट किया उधर से रिवर्स ही हुआ, ए फर्स्ट था, ए सेकंड था, रेस्पेक्ट किया एंड ऊपर गया था। सेम उसके बाद में मार्केट एक ब्रेकआउट दे दिया and after multiple times test होने के बाद मार्केट एक ब्रेकआउट दे दिया। इधर से ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट एक डाउन ट्रेंड पे मूवमेंट किया। मूवमेंट करने के बाद नाइन्टी तो एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का एक सपोर्ट था, उधर उधर मार्केट एक सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया एंड वही जोन कहाँ किस जोन से मार्केट रिजेक्शन किया था वही जोन को रेस्पेक्ट के मार्केट फिर से मार्केट एक डाउन ट्रेंड दिखाए एंड इधर एक double top sorry double bottom बना के फिर से मार्केट एक अपर लेवल पे मूवमेंट किया एंड इसको भी ब्रेकआउट दे दिया। ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट थोड़ा बहुत एक स्ट्रगल किया ये सेम जोन पे, मार्केट सेम जोन पे स्ट्रगल करके मार्केट मूवमेंट किया एंड अभी मार्केट फिलहाल नाइन्टी थाउजेंड एट हंड्रेड को रेस्पेक्ट करके उधर से रिजेक्शन लिए एंड थोड़ा बहुत मार्केट साइडवेज बनाने का कोशिश कर रहे थे। ओके इधर देखिए एग्जैक्टली तीनों कैंडल्स है ना सेम जोन पे मार्केट ट्रेड कर रहे हैं। एग्जैक्टली ये अभी नीचे है सपोर्ट लेवल, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एंड ऊपर लेवल पर रेजिस्टेंस ये भी एक स्ट्रॉन्ग है नाइन्टी थाउजेंड एट हंड्रेड का। जैसे ही ये लेवल टूटेगा नाइन्टी थाउजेंड एट हंड्रेड हम ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड तक भी जा सकते हैं मार्केट में। इफ सपोज मार्केट में सपोर्ट लेवल टूटा तो फिर हम नाइनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में देखने के लिए। मगर ये दोनों इंपॉर्टेंट जोन रहेगा, ये एक रेजिस्टेंस ये एक support. Okay daily time frame में एक पोजीशन बनाने के लिए इफ सपोज ये दोनों में से कौन सा भी लेवल ब्रेक होता है वो डायरेक्शन पे मार्केट मूवमेंट करेगा। ओके एंड फिलहाल मार्केट में डेली टाइम फ्रेम में तो मेरे को एक साइडवेज मूवमेंट में दिखाई दे रहे हैं मार्केट एंड स्टिल मार्केट एक आ, एक प्रीवियस कैंडल के आ, आ, बीच में मार्केट है एंड आप देख सकते हैं प्रीवियस कैंडल तक कितना बड़ा था, उसके बिटवीन ही एक कैंडल और एक क्लोजिंग हुआ है, वो भी लास्ट ट्रेडिंग सेक्शन का। इसका मतलब मार्केट एक इनसाइड कैंडल्स बनाते हैं, मार्केट थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर सकते हैं एंड सस्टेन करके मार्केट मूवमेंट करेगा अपर लेवल पे। ओके एंड अभी हम पंद्रह मिनट में जाएंगे। ओके पंद्रह मिनट में ऑलरेडी मैंने support and resistance level draw करके रखा है आपके लिए एंड कहाँ कहाँ हम एंट्री और एग्जिट ले सकते हैं एंड कहाँ से मार्केट रिवर्स ले सकते हैं, ये सब मैंने ऑलरेडी टाइप करके रखा है। एंड आप देख सकते हैं एग्जैक्टली एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ किया मैंने। ये दो दिन का एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है, दो दिन का। एंड एग्जैक्टली मार्केट उसके ऊपर ही मार्केट रिस्पेक्ट करके गया था। ओके ये फर्स्ट टेस्ट था एंड सेकंड टेस्ट मैंने इसको दोनों मिला के एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था। एंड मार्केट उसके बाद में उसके अगले दिन ही मार्केट गैप डाउन में ओपन हुआ। गैप डाउन ओपन होने के बाद एग्जैक्टली एक सपोर्ट लेवल पे ओपन हुआ। सपोर्ट लेवल पे ओपन होने के बाद मार्केट थोड़ा बहुत पुल बैक दिया। पुल बैक देने के बाद 19,800 का एक रिजेक्शन था, क्योंकि ऑलरेडी 19,870 पे एक रिजेक्शन हो चुका था। एंड उसके बाद में मार्केट 19,800 पे फिर से सेकंड रिजेक्शन ले लिया। ये हुआ lower low, sorry higher low हुआ। हायर लो होने के बाद मार्केट उधर से फिर से मार्केट थोड़ा बहुत साइडवेज करते हुए मार्केट डाउन ट्रेंड पे मूवमेंट किया। एंड एग्जैक्टली 19,730 के ऊपर अच्छे से मार्केट सपोर्ट ले लिया एंड 19,700 के ऊपर सस्टेन किया मार्केट ने। एंड इफ सपोज मार्केट में uh, अभी मंडे uh, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक गैप अप गैप डाउन में ओपन हो सकते हैं। एंड गैप डाउन में ओपन हुआ तो 19,670 आसपास में हो सकते। ओके ये जोन पे हो सकते हैं गैप डाउन ओपन हुआ तो। एंड गैप डाउन ओपन हुआ तो वेट कीजिए 19,670 ब्रेक होने का। इफ सपोज ब्रेक हुआ तो एक सेलिंग करके जा सकते हैं एंड 19,580 तक ये जा सकते हैं मार्केट में। एंड यहीं से एक रिवर्स भी ले देखने के लिए मिलता है मार्केट में। Okay if suppose market breakout open होने के बाद ब्रेकआउट नहीं दिया, मार्केट वापस रिवर्स लेने का uh, कोशिश किया तो एंड सेकंड कैंडल के लिए वेट कीजिए। एंड इफ सपोज मार्केट थोड़ा बहुत इधर स्ट्रगल करके मार्केट वापस जाने वापस जाने के ऊपर कोशिश किया तो वेट कीजिए। ओके जाने के लिए दीजिए। बाद में ये रीटेस्ट होगा। रीटेस्ट होने के बाद मार्केट फिर से इधर से सेलिंग करेगा। ओके इधर से सेलिंग किया तो फिर से मार्केट हमको डाउन ट्रेंड पे जा सकते हैं मार्केट में। ओके एंड uh, कभी भी ये ब्रेकआउट होता है ना उस टाइम पे एक रीटेस्ट भी होता है। ओके ये रीटेस्ट के लिए हमने वेट करना पड़ेगा। रीटेस्ट जैसे ही ब्रेक रेस्पेक्ट करेगा उधर से सेलिंग कर सकते हैं एंड इसके ऊपर हम एक स्टॉप लॉस लगा के हम मार्केट में उतर सकते हैं। एंड uh, उसके बाद में हमारा टारगेट रहेगा 90,580 तक रहेगा मार्केट में। Okay and if suppose market इसको ब्रेक करके रिवर्स किया तो हम इधर भी एक बाइंग पोजीशन बना सकते हैं 90,580 के ऊपर। एंड बाइंग पोजीशन बना के हम 90,670 तक हमारा टारगेट रहेगा। ओके इफ सपोज उतना बड़ा गैप डाउन ओपन होने के बाद मार्केट स्ट्रेट फॉल हुआ तो 90,580 के ऊपर मार्केट एक सपोर्ट करेगा। ओके सपोर्ट करके मार्केट ऊपर जाने का कोशिश करेगा। हम गए तो 90,670 एंड 90,730 तक भी जा सकते हैं मार्केट में। Okay if suppose gap up में ओपन हुआ तो वेट कीजिए 90,800 ब्रेक होने का। इफ सपोज 90,800 ब्रेक नहीं हुआ फिर से मार्केट उधर से रिजेक्शन लिया तो हम इधर एक सेलिंग करेंगे 90,730 तक हमारा टारगेट रहेगा। इफ सपोज 90,800 ब्रेक हुआ तो एंड 90,874 आपका टारगेट रहेगा। एंड ये ये इधर से भी मार्केट एक ब्रेकआउट करके ऊपर गए तो 20,000 ये ये एक रेजिस्टेंस जोन रहेगा।
ये रेजिस्टेंस जोन हम रेस्पेक्ट कर सकते हैं। एंड उसके बाद में ट्वेंटी थाउजेंड भी रेस्पेक्ट करके मार्केट उधर से भी उसको भी सस्टेन करके ब्रेकआउट दिया तो फिर ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में। ओके एंड ए लेवल्स रहता है Nifty50 में। अभी हम बैंक निफ्टी में जाएंगे कि वीकली में बैंक निफ्टी है ना एक एक एग्जैक्टली एक एक रेजिस्टेंस लेवल पे मार्केट ट्रेड कर रहा है। एंड आप देख सकते हैं एग्जैक्टली एक सपोर्ट था, इसको ब्रेकआउट करने के बाद एक रेजिस्टेंस बन चुका है। उसके बाद में मार्केट एक डबल टॉप बना के मार्केट रिजेक्शन हुआ था। एंड उसके बाद में अभी भी मार्केट एक सपोर्ट बना के उसके ऊपर सस्टेन किया, वो आता है forty three thousand five eighty के ऊपर। ओके, फाइव एटी के ऊपर। एंड अभी if suppose market next week में एक इधर एक ग्रीन कैंडल किए तो मार्केट हमको अपर लेवल पे वापस देखने के लिए मिलता है मार्केट मूवमेंट एंड वो भी थर्ड टेस्ट होगा। एंड ऑलरेडी दो बार टेस्ट करके मार्केट रिजेक्शन हुआ था। हायर लो बन सकते हैं, मतलब फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक जाके मार्केट उधर से रिजेक्शन भी ले सकते हैं या उसको ब्रेक करके भी जा सकते हैं। ओके, वहाँ तक मैंने एक्सपेक्ट कर सकता हूँ वीकली में। इफ सपोज मार्केट में नेक्स्ट वीक में forty three thousand five eighty के नीचे एक रेड कैंडल क्रिएट किया तो एक स्ट्रॉन्ग रेड कैंडल फॉर्म हुआ तो फिर हमको एक फॉल देखने को मिलता है या मार्केट एक साइडवेज जोन पे जा सकते हैं, वो भी एक जोन पे, वो होता है फोर्टी टू थाउजेंड का एक एक सपोर्ट जोन है, वहाँ तक भी जा सकते हैं। वापस हमको फोर्टी टू थाउजेंड भी पॉसिबिलिटी है देखने के लिए। Okay, forty two thousand five hundred and forty two thousand ये जोन भी हमको देखने को मिलता है मार्केट में। ओके, वीकली में। एंड uh, मैंने बताया आपको फोर्टी फोर थाउजेंड इसमें आता है forty three तो forty four thousand eight hundred and forty four thousand. ये जोन ये जोन दोनों भी जैसे ही ब्रेक करेगा मार्केट में एक बिग मूवमेंट हमको देखने को मिलता है अप टू फोर्टी सिक्स थाउजेंड तक। ओके, एक लॉन्ग पोजीशन हम बना के जा सकते हैं ये जोन पे। ओके, एंड वहाँ से हमको एक एग्जैक्टली एक फोर्टी सिक्स थाउजेंड माइट भी वो भी सस्टेन किया था and forty six thousand four hundred and five hundred भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में। ओके, ये वीकली में। अभी हम डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे। ओके, डेली टाइम फ्रेम में आपको थोड़ा बहुत क्लैरिटी दिखाई दे रहे हैं एंड हमको वीकली में उतना क्लैरिटी नहीं था, डेली टाइम फ्रेम में उतना क्लैरिटी हमको देखने के लिए मिलता है। क्योंकि मार्केट में भी देखिए एग्जैक्टली मैंने आपको वीकली में बताया था, एक पहले तो एक सपोर्ट था, ये सपोर्ट को अभी मार्केट ब्रेक करके मार्केट एक रेजिस्टेंस बना चुका है। ओके, रेजिस्टेंस बना चुका था, उसके बाद में मार्केट इसको ब्रेक किया। ओके, एंड जैसे ही मार्केट इसको ब्रेक किया, थोड़ा बहुत मार्केट इसके ऊपर स्ट्रगल किया, बार बार इसको रिस्पेक्ट किया। रिस्पेक्ट करने के बाद मार्केट एक पुल बैक दिया था। पुल बैक देने के बाद मार्केट एक अपर लेवल तो मूवमेंट किया एंड एग्जैक्टली एक forty four thousand four hundred four hundred का एक रेस्पेक्ट किया मार्केट ने। रेस्पेक्ट करने के बाद मार्केट उधर से रिजेक्शन हुआ है। ओके एंड मार्केट में एक तो रिजेक्शन हुआ ओके पहली बार, क्योंकि ब्रेकआउट देने के बाद कभी भी रीटेस्ट होता है एंड मार्केट कंटिन्यूसली मूवमेंट करने के बाद मार्केट एक रीटेस्ट किया मार्केट ने। एंड मेरे को लगता नहीं इसको ब्रेक करके वापस नीचे आ सकते हैं। ओके क्योंकि एक डिमांड जोन है, मार्केट यहाँ तक आ सकता था, आ चुका है मार्केट। एंड 43,500 का एक जोन था, वहाँ तक आ चुका है। इफ सपोज 43,500 जैसे ही ब्रेक करेगा, ब्रेक करके उसके नीचे कहीं भी आपको अटैक कैंडल क्लोज होता हुआ दिखाई दिखाई दिए तो फिर मार्केट में एक फिर से स्टार्ट हो जा हो जाता है डाउन ट्रेंड एंड वो आता है forty three forty two thousand three hundred and forty two thousand का। ओके यहाँ तक आके फिर से मार्केट एक रिवर्सल ले सकते हैं या मार्केट यहाँ तक भी आ सकते, मगर हमको ये देखना चाहिए डेली टाइम फ्रेम में एक रेड कैंडल इसके नीचे कंप्लीट होता है क्या। इसके नीचे जैसे ही कंप्लीट करेगा मार्केट में एक फॉल आ सकते हैं। इफ सपोज मार्केट यहाँ से एक यहाँ तक मार्केट एक सपोर्ट लेके फिर से एक रिवर्स किए तो वेट कीजिए मार्केट में यहाँ एक रिवर्स कहाँ करेगा। ओके रिवर्स किया तो भी आपको forty thousand five eighty या सिक्स हंड्रेड के ऊपर एक कैंडल क्लोज होना चाहिए, तब भी आप एक एंट्री ले सकते हैं। अदरवाइज मार्केट में एंट्री लेके भी फ़ायदा नहीं रहेगा क्योंकि एक आपका स्टॉप लॉस हिट करके जाएगा या मार्केट साइडवेज जोन पे ही जा सकता है ये जोन पे। इसकी वजह से आपको वेट करना पड़ेगा forty three thousand five hundred के फाइव एटी के ऊपर एक और एक ग्रीन कैंडल कंप्लीट होना चाहिए या इसके नीचे रेड कैंडल कंप्लीट होना चाहिए। ओके इसके लिए आपको वेट करना ज़रूरी है। एंड जैसे ही एक रेड कैंडल फॉर्म होगा एक सेलिंग देखने को मिलते हैं, बड़ा सेलिंग भी हो सकते हैं और क्योंकि इतना बड़ा एक स्टॉप लॉस था, सॉरी इतना बड़ा एक रेजिस्टेंस जोन था, क्योंकि बार बार मार्केट इधर रेस्पेक्ट करने के बाद ही मार्केट इसको ब्रेकआउट दिया था। अभी फिर से मार्केट वही किया काम, मार्केट बार बार रेस्पेक्ट करके बाद में रेस्पेक्ट किया, मगर अब फेलियर हो चुका है। फेलियर होकर उसके नीचे आके कैंडल क्लोजिंग लिए। अभी इंपॉर्टेंट हमको यही रहेगा फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, जैसे इसके नीचे आएगा फोर्टी टू हंड्रेड भी possibility, forty two thousand, forty two thousand five hundred, forty two thousand eight hundred, ये जोन सब हमको देखने को मिलता है मार्केट में। ओके एंड आपको बाइंग तभी करना चाहिए फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर जब मार्केट निकलेगा। ओके फोर्टी फोर थाउजेंड इसके ऊपर निकला तो ये आप एक बाइंग पोजिशन बना सकते हैं। अप टू फोर्टी सिक्स थाउजेंड का एक जोन रहेगा, यहाँ तक भी हमको देखने को मिलता है मार्केट में। अदरवाइज मार्केट अभी भी आप बाइंग करके जा सकते हैं तो आप एक साइडवेज जोन पे जा सकते हैं। Forty four thousand and forty three thousand five hundred का एक जोन रहेगा, ये जोन पे ही मार्केट फंसा रहेगा। एंड बाद में आपको टाइम डीके भी होने का चांसेस ज़्यादा होने की वजह से आपका प्रीमियम में गिरना स्टार्ट करता है। इसके वजह से आपको वेट करना ज़रूरी है मार्केट में। अभी भी आप एक बाइंग पोजिशन बना के जा सकते हैं, मगर रिस्क के साथ जाना पड़ता है आपको, एक रिस्क लेना ही पड़ता है आपको। फोर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड का एक एक स्टॉप लॉस रहेगा and forty three thousand three hundred और फोर्टी थ्री थाउजेंड का एक स्टॉप लॉस रहेगा। यहाँ यहाँ तक आपको स्टॉप लॉस लगा के जाना पड़ेगा, मगर स्टॉप लॉस बहुत बड़ा होता है। एंड एक डाउन ट्रेंड होने के बाद थोड़ा बहुत इधर मार्केट एक मतलब हायर लो बना के मार्केट फिर से मार्केट अपर लेवल पर मूवमेंट कर सकते हैं। ओके, अभी हम फिफ्टीन मिनट्स में जाएंगे। मंडे हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। ऑलरेडी मैंने support and resistance level draw करके रखा है बैंक निफ्टी में। आप देख सकते हैं एग्जैक्टली मैंने ऑलरेडी सब लिखा हुआ है। एंड कैसे कैसे हम ट्रेड कर सकते हैं, हम कहाँ से एंट्री ले सकते हैं, कहाँ कौन सा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, कौन सा उसमें रेजेंस रेजेंस है और रिजेक्शन एरिया है। एंड ऑलरेडी आप देख सकते हैं हमने इधर तीन रजिस मतलब एक तीन रेजिस्टेंस से forty four thousand sixty का, forty three thousand eight sixty eight का and forty three thousand seven hundred का। एंड इसके बाद में नीचे आता है support level forty three thousand five hundred का, forty three thousand four fourteen का and forty three thousand two eighty five का। ओके, ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा क्योंकि बार बार मार्केट इधर एक रिवर्सल लिया था एंड इस बार भी मैंने वही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ forty three thousand two eighty five एक मेजर सपोर्ट है। एंड वहाँ तक भी मार्केट आके एक रिवर्स करेगा एंड रिवर्स ले तो forty three thousand two eighty five के ऊपर एक बाइंग पोजिशन बना सकते हैं। एंड आपका टारगेट रहेगा फोर्टी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड का and forty three thousand five hundred का, क्योंकि इसके ऊपर मार्केट गए तो आप ले सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज मार्केट ब्रेकआउट किया तो आप इधर से एक रिजेक्शन फेस कर सकते हैं। इसकी वजह से आपका फोर्टी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड का एक टारगेट रहेगा if suppose forty three thousand two eighty five के ऊपर बाइंग किया तो। इफ सपोज मार्केट में गैप अप में ओपन हुआ and forty three thousand seven hundred and forty three thousand five hundred in between he market trade किया करना स्टार्ट किया था, आप चुपचाप बैठने का, कहीं भी आपको ट्रेड नहीं लेने का, ब्रेकआउट होने होने का वेट करना पड़ेगा आपको। And forty three thousand seven hundred and forty three thousand five hundred ये दोनों में से कौन सा भी ब्रेकआउट हुआ तो भी आपको फोर्टी थ्री थाउजेंड एक एंट्री कर सकते हैं आप। If suppose forty three thousand seven hundred breakout किया तो आप एंट्री ले सकते हैं, forty three thousand eight sixty eight का आपका टारगेट रहेगा। वो भी जैसे ही टूटेगा हमको फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में। If suppose forty three thousand five hundred break हुआ तो आपको वेट करना पड़ेगा फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड ब्रेक होने का, क्योंकि बहुत नज़दीक है फोर्टी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फोर्टी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड का। इसके वजह से आपको वेट करना पड़ेगा, वो भी ब्रेक हुआ तो फिर forty thousand four two eighty five भी पॉसिबिलिटी है। एंड ऊपर लेवल पे forty four forty thousand eight sixty eight break हुआ तो फोर्टी फोर थाउजेंड भी पॉसिबिलिटी है मार्केट में। ओके, ये लेवल्स रहते हैं Nifty fifty and bank Nifty chart. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हिट द बेल आइकन, आपको नया वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा और लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you for watching, keep supporters.